बीजेपी को राम का तो नहीं मिला आशीर्वाद, क्या शिव भी हुए रुष्ट, जाने ज्योतिर्लिंग वाली 12 सीटों का रिजल्ट। बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए ने जीत की हैट्रिक लगा दी है, लेकिन 2014 और 2019 की तरह बीजेपी इस बार अपने दम पर बहुमत हासिल नहीं कर पाई। बीजेपी को सबसे बड़ा झटका यूपी में लगा। लोकसभा चुनाव के नतीजे आ गए। बीजेपी के नेतृत्व वाले गठबंधन की लगातार तीसरी बार सत्ता में वापसी होती दिख रही है। हालांकि नतीजे बीजेपी के मन मुताबिक नहीं रहे। 400 के लक्ष्य के साथ उतरा एनडीए 300 सीटों के भीतर ही सिमट गया। बीजेपी को सबसे ज्यादा झटका उत्तर प्रदेश में लगा। यहां 2019 लोकसभा चुनाव में एनडीए ने चौंसठ सीटों पर जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार ये सीटें घटकर 36 रह गई हैं। बीजेपी ने इस चुनाव में राम मंदिर को भी बड़ा मुद्दा बनाया था, लेकिन चौंकाने वाली बात तो ये रही कि बीजेपी को अयोध्या में ही रामलला का आशीर्वाद नहीं मिला। आइए जानते हैं कि भगवान शिव का कितना आशीर्वाद बीजेपी को मिला, यानी 12 ज्योतिर्लिंग वाली सीटों पर क्या नतीजे रहे। ज्योतिर्लिंग लोकसभा सीट नतीजे: सोमनाथ बीजेपी, पाटन गुजरात, मल्लिकार्जुन मछलीपट्टनम आंध्र प्रदेश जनसेवा, Mahakaleshwar Ujjain MP BJP, Omkareshwar Khandwa BJP, Kedareshwar Garhwal BJP, Bhimashankar Pune BJP, Vishweshwar Varanasi, Trimbakeshwar Nashik Shiv Sena Uddhav गुट, Vaidyanath Godda BJP, Nageshwar Jamnagar BJP, Ghumeshwar Aurangabad NDA, Rameshwar Ramanathapuram India. Ayodhya में हारी बीजेपी। अयोध्या में बीजेपी उम्मीदवार और मौजूदा सांसद लल्लू सिंह को बड़ी हार का सामना करना पड़ा। सपा उम्मीदवार अवधेश प्रसाद ने लल्लू सिंह को चौवन हजार पाँच सौ सड़सठ वोट से मात दे दी। लोकसभा चुनाव के नतीजों पर क्या बोले पीएम मोदी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव में एनडीए की जीत को भारत के इतिहास में एक अभूतपूर्व बल बताया। पीएम मोदी ने कहा, वे देश के लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए नई ऊर्जा, नई उमंग, नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ेंगे। पीएम मोदी ने सभी देशवासियों के साथ साथ बीजेपी के कार्यकर्ताओं का अथक मेहनत करने के लिए आभार जताया। प्रधानमंत्री मोदी ने ओडिशा में बीजेपी की जीत के लिए जनता का आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा, वे राज्य को नई ऊंचाइयों तक ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे।